हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BHIC 133 भारत का इतिहास 1206 से लेकर के 1707 में, इसका हम चैप्टर नंबर एट या आप कह सकते हैं हम इसमें यूनिट नंबर एट देखेंगे, सैन्य संगठन के बारे में चर्चा करेंगे और मनसबदारी वाला जो आपका चैप्टर है, इसमें हम दिल्ली सल्तनत और मुगल काल का जो सैन्य संगठन है वह कैसे था, हम दोनों का यहाँ पर सैन्य संगठन के बारे में देखेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सैन्य संगठन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो कि हर बार परीक्षाओं में पूछा ही जाता। प्रीवियस ईयर में जितने भी एग्जाम हुए हैं उन सभी एग्जाम में इस क्वेश्चन को पुटअप किया गया था, क्योंकि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। यूनिट नंबर एक, सैन्य संगठन और मनसबदारी। तो इसमें हम आज जिस देखेंगे 8.2 दिल्ली सल्तनत का सैन्य संगठन कैसा है, यानी जो दिल्ली सल्तनत थी उसमें सैन्य संगठन कैसे था, वो किस प्रकार की सेना को रखते थे, किस प्रकार का सेना का संगठन था, किस प्रकार को युद्ध की तकनीकी थी, तो इन सब बारे में हम चर्चा करें। दूसरा जो हमारा का एट पॉइंट जो हमारा थ्री रहेगा, मुगलों का सैन्य संगठन कैसे था, उसके बारे में भी हम क्या करेंगे यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आइए, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर चर्चा करते हैं 8.2 में देखिए, ठीक 8.2 में देखिए, मंगोल सैन्य संगठन की तरह दिल्ली के सुल्तानों ने भी अपनी सेनाओं को उन्हीं के समान, यानी मंगोलों के समान ही कह सकते हैं कि मंगोलों के समान ही दिल्ली सल्तनत के जो सुल्तान थे उन्होंने भी अपनी सेनाओं को क्या कर रखा था, संगठित कर रखा था। मंगोल सेना में 10 के गुणांक पर आधारित, जिसे सामान्यतः सेना में दशमलव विभाजन, यानी सैन्य दिल्ली सल्तनत का जो सैन्य सैन्य संगठन था वह दशमलव पद्धति पर आधारित था। दशमलव पद्धति पर आधारित का मतलब होता है कि 10 सैनिक पर एक पद बनता था, तो उसी प्रकार के 10 पदों पर एक पद बनता था, यानी दशमलव पद्धति पर आधारित क्या था, पूरी तरीके से व्यवस्था का विभाजन किया गया था। यानी एक अगर पोस्ट बनती थी, 10 पद होते थे तो उस पर एक पोस्ट बनेगी, फिर उसी प्रकार की 10 पोस्टें होती थी उस पर एक पद बनता था, फिर उसी प्रकार की 10 पोस्टें होती थी फिर उस पर एक पद बनता था। इसी को हम कहते हैं दशमलव पद्धति के नाम से जाना जाता है। सबसे छोटा वर्ग 100 का था, यानी सबसे जो छोटा वर्ग होता था सेना में वह 100 का होता था। 10,000 सेना यानी 10 के गुणांक में अध्यक्ष जो तुमान कहा जाता था, यानी 10 के गुणांक में जो सबसे ऊंचा पद होता था उसको क्या बोलते थे, तुमान कहलाता था। अलाउद्दीन खिलजी के अधीन सरखैल के तहत 10 गुण का, यानी अगर देखेंगे जो सरखैल सबसे छोटा जो होता था उसका क्या होता था, सरखैल बोला जाता था। उसके तहत कितने घुड़सवार होते थे, दस घुड़सवार होते थे। एक सिपे सलाह के अंतर्गत दस सिपे सलाहकार, एक अमीर के अंतर्गत दस सिपे सलाहकार और एक मलिक के तहत दस अमीर होते थे। एक खान के तहत दस मलिक होते थे और सेना का नियंत्रण खान के हाथों में होता था। यानी दस के गुणांक में सेना का क्या रखा जाता है, यानी जो सेना होती थी वह दस के गुणांक में रखी जाती थी। यानी दस घुड़सवार जिसके पास होते थे वो क्या होता था, दस सिपे सलाहकार। फिर जो दस सिपे सलाहकार होते थे उन पर एक पद बनता था, उसका क्या नाम था, सरखैल। ठीक है, फिर इसी प्रकार के दस सरखैल होते थे, उनको क्या बोला जाता था, अमीर बोला जाता था, तो अमीर होते थे। ठीक, अमीर। फिर इसी प्रकार के जब दस अमीर हो जाते थे उन्हें क्या बोला जाता था, मलिक बोला जाता था, वो मलिक बन जाते थे। और जब इसी प्रकार के दस मलिक बन हो जाते थे या उनको क्या बोला जाता था, खान बोला जाता। और खान जो होता था वह सेना का सबसे प्रमुख अध्यक्ष होता था या सबसे बड़ा पद होता था। यानी दस के पद्धति में यानी कह सकते हैं दस के गुणांक में सेना का पद, पद को रखा गया था। ये क्या था, अलाउद्दीन खिलजी का सैन्य संगठन कुछ इसी प्रकार का था। इल्तुतमिश के सैन्य संगठन के बारे में हमें ज़्यादा जानकारियाँ नहीं मिले, क्योंकि इतिहास के अगर स्रोतों में देखें तो इल्तुतमिश का सैन्य संगठन कैसे था इसके बारे में ज़्यादा जानकारियाँ नहीं मिली हुई हैं। हालाँकि ऐसा प्रतीत होता कि उसने भी एक अस्थायी सेना का गठन किया था। इल्तुतमिश ने भी क्या किया था, एक अस्थायी सेना का क्या किया था, उसने गठन किया था जिसमें भर्ती केंद्रीय रूप से होती थी, जिसका भुगतान केंद्रीय रूप, यानी जो कह सकते हैं इल्तुतमिश ने भी क्या किया था कि सेना को अस्थायी रखा था, जिसमें एक केंद्रीय आयोग था जो सेना की क्या करता था, भर्ती करता था और उसी सारी भर्तियाँ उसी के द्वारा ली जाती थी। सेना के महत्व को पहचाना बलबन ने अगर देखोगे तो दिल्ली सल्तनत में अगर देखेंगे तो सबसे पहले अगर किसी ने सेना के महत्व को पहचाना और सेना को बेहतर बनाया तो क्या था, बलबन था। ठीक है, बलबन ने सेना को महत्व को पहचाना और उसने काबल ए आला एक केंद्रीय रूप से भर्ती की गई की ताकत को बढ़ा। यानी बलबन ने किया सबसे पहले कि भर्ती करने का जो तरीका था उसने उसमें क्या क्या सुधार किया। सेना की कुशलता को सुनिश्चित करने के लिए उसने नियमित सेना की परेड पर भी, यानी बलबन ने किया गया सेना की कुशलता के लिए, यानी सेना ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बने इसके लिए उसको नियमित उसकी परेड होने लगी, यानी उसको हम बोलते हैं ड्रिलिंग पर भी बल दिया जाने लगा। गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए उसने घोड़ा दागना भी शुरू कर दिया ताकि कोई घुड़सवार या घोड़ा गिनती के लिए दोबारा नहीं, यानी बलबन ने अगर देखोगे तो उसने घोड़ा दागने की परंपरा को शुरू किया था, तो वो क्या था कि ताकि कोई घोड़ा दोबारा ना गिना जाए, अगर ना गिना जाए इसके लिए घोड़ा। गयासुद्दीन ने भी सख्ती से अलाउद्दीन खिलजी की अगर देखेंगे तो सूचियों का जैसे घोड़ा दागना और हुलिया लिखना जैसे नियमों को लागू किया। अगर अलाउद्दीन, देखो सैन्य संगठन में जो अलाउद्दीन खिलजी हैं उसी ने सबसे ज़्यादा काम किया था। अगर दिल्ली सल्तनत में देखेंगे तो अगर देखेंगे अस्थायी सेना किसने सबसे पहले रखी तो कह सकते इल्तुतमिश रखी। बलबन ने क्या करवाया, सेना की नियमित परेड करवाने लग गया और सेना को कुशल बनाने का काम किया। उसके बाद अगर देखोगे जब अलाउद्दीन खिलजी आते हैं तो अलाउद्दीन खिलजी ने सेना में सबसे बड़े बदलाव करता है। सेना बहुत बड़ी सेना रखी जाती है जिसमें सेना की कई प्रकार की चीज़ें होती हैं। सेना को अस्थायी थी, सेना को नियमित वेतन दिया जा रहा था अलाउद्दीन खिलजी की सेना को। दूसरा अगर बोलेंगे अलाउद्दीन खिलजी खिलजी ने क्या किया, सेना के जो सैनिक होते थे उनका हुलिया लिखा जाता था कि सैनिक कैसा है, कैसा दिखता है, उनका हुलिया भी लिखा जाता था। और जो सैनिक होते थे घोड़ा दागने की परंपरा भी चली। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी के बाद जब तुगलकों का तुगलक आते हैं और उसमें गयासुद्दीन तुगलक ने भी अलाउद्दीन खिलजी की जो नीति थी उसका क्या किया, उसने लागू किया और चलती रही। हालाँकि फिरोज शाह फिरोज शाह जो तुगलक का शासनकाल है उसने दाग और हुलिया की प्रथा को, यानी अगर देखोगे तो फिरोज शाह तुगलक ने जो दाग और हुलिया की जो प्रथा थी उसने क्या कर दिया था, उसको समाप्त कर दिया। अब उसको समाप्त किया। सेना में कुलीनों के द्वारा रखे जाने वाली सेना के साथ साथ सुल्तान की अस्थायी सेना का भी होती थी। यानी सेना में अगर देखोगे जो कुलीन वर्ग होता था वह भी सेना रखता था, उनकी सेना के साथ साथ जो कह सकते हैं कि सुल्तान की सेना भी हुआ। सेना अगर देखोगे तो सोना सेना दो प्रकार की होती थी, कुलीन वर्ग की भी सेना होती थी और सुल्तान की भी सेना सम्मिलित होती थी। हालाँकि प्रांतीय मुख्यालयों में स्थित सेना को हस्म ए तय, जो प्रांतीय जो प्रांतीय सूबेदार होते थे वह भी सेना को रखते थे, ठीक है। जो प्रांतीय सूबेदार होते थे या कह सकते हैं कि जो इक्तादार होते थे वह भी सेना को रखते थे। और तेरहवीं शताब्दी में शाही घुड़सवार सेना को नगद वेतन के एवज में दिल्ली के समीप एक छोटे से गांव का राजस्व सौंपा गया जिसे मोरलैंड ने छोटे इक्ते कहा। तेरहवीं शताब्दी के तहत जो सेना में जो घुड़सवार होते थे, ठीक है, उनको क्या किया तो दिल्ली के आसपास एक छोटा सा लैंड दिए गए जिसे क्या बोला जाता था, जिसे इक्ता कहा जाता था। इल्तुतमिश के तहत इस प्रकार के घुड़सवारों की सेना लगभग तीन हजार थी। अगर इल्तुतमिश की अगर शासनकाल में देखोगे जो घुड़सवार थे वह लगभग कितने थे भैया, तीन हजार थे। बलबन ने इन सौंपे गए इक्तों को खत्म करने की कोशिश की जिससे भारी असंतोष हुआ। यानी इल्तुतमिश ने क्या किया था, बहुत सारे इक्ते दर दिए, यानी जमीनें उसने प्रदान कर दी थी जो घुड़सवार होते थे। लेकिन जब बलबन आता है तो उसने घुड़सवारों को जो जमीनें प्रदान की गई थी उन जमीनों को उसने लेना लेने की कोशिश की। तो इससे क्या होता है, कई प्रकार की वहाँ पर अगर देखोगे तो वहाँ पर भारी असंतोष हुआ। अलाउद्दीन खिलजी ने ऐसा करने में सफल रहा और उसने अपने सिपाहियों को नगद वेतन देना शुरू किया। एक सैनिक को दो सौ चौंतीस तनके मिलते थे, जबकि एक घुड़सवार के साथ जाता था तो उसको अठहत्तर तनके मिलते। यानी इल्तुतमिश अगर देखोगे बलबन, बलबन के बाद देखोगे तो बलबन ने क्या किया कि जो घुड़सवार होते थे उनको इक्ता दे दिए, जमीन दे दी, ठीक है। लेकिन जब बलबन आया तो उसने ज़मीनें हड़प ले वापस ले ली, जिससे असंतोष। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी ने इस नीति को लागू किया। उसने अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया कि सेना को अस्थायी रूप से रखा गया, उसको नियमित वेतन दिया। अब घुड़सवारों को लगभग कितना, एक सैनिक को कितना पैसे मिलता था, दो सौ चौंतीस तनके दिए जाते थे, और जो घुड़सवार अपने साथ रखता था उसको अठहत्तर तनके अधिक मिलते थे। जो घुड़सवार दो घोड़े रखता था उसे दो आपा और एक घोड़ा रखने वाले को एक सियापा कहा जाता था।
फिरोज शाह तुगलक ने शाही सेना को नगद नगद में भुगतान करने की प्रथा को तय, यानी जब फिरोज शाह तुगलक का शासन आया तो उसने जो सेना को अस्थायी तौर पर वेतन दिया जाता था, उस वेतन को उसने क्या कर दिया, त्याग कर दिया। इसकी बजाय उसने एक कागज़ जिसे इकताले की कहते हैं देने लगा। यह एक प्रकार का ऐसा दस्तावेज होता था जिसके बल पर वह सुल्तान के खालसा यानी जो आरक्षित भूमि होती थी जिसके राजस्व अधिकारियों को अपने दावे की पेशकश कर सकते, जिसके कारण वो इकाई में देखेंगे। घुड़सवार अक्सर अक्सर दो तलवारें रखते थे। अगर देखो जब यहाँ पर फिरोज शाह तुगलक का शासनकाल आया तो उसने क्या किया, सैनिकों को नगद वेतन देना बंद कर दिया। उसने वेतन के जरिए उनको क्या कर दिया, जमीन देने लग गया, यानी अब उनको क्या मिलती थी, जमीन मिलने लग गई थी। ठीक है, आगे देखिए, घुड़सवार सैनिक अक्सर दो तलवारें रखते थे। जो घुड़सवार होते थे, जो घुड़सवार सेना होती थी उसमें जो सैनिक होते थे वो क्या करते थे भैया, दो तलवारें रखते थे। एक रकाब में दो तलवार को काठी से बंधी रहती थी और दूसरी उनकी म्यान में, यानी एक वो दो तलवारें रखते थे, एक रकाब में रहती थी और एक उनकी म्यान में रहती थी, यानी एक तो म्यान में रखते थे, दूसरा अपने वो हाथों में रखे रह, रहते थे। पैदल सैनिक कटार और तलवार के साथ धनुष बाण भी लिए रहते थे, यानी जो पैदल सेना होती थी वो क्या होती थी, वो, वो क्या करती थी, तलवार के साथ उनके साथ क्या होते थे, धनुष बाण भी होते थे। पत्थर और मिसाइल फेंकने वाली मशीनों की भी होती थी, यानी पत्थर और मिसाइल फेंकने वाली जो पत्थर मशीनें फेंकती थी, जो मिसाइलें फेंकती थी, उस प्रकार की मशीनें भी उनके पास होती थी। हाथी भी दिल्ली सल-, सल्तनत की सेनाओं में महत्व, यानी हाथी सेना को भी रखा गया था। मोहम्मद बिन तुगलक के पास लगभग तीन हजार हाथी थे। फिरोज शाह तुगलक ने सैन्य दल के दूसरे दौर में बंगाल अभियान के तौर लग, दौरान लगभग 470 हाथी थे, जबकि बलबन ने बुर्बा खां में बंगाल की जिम्मेदारी सौंपी तो उन्होंने बंगाल में हाथियों को भेजने की सलाह दी। बर्नी के अनुसार अगर देखेंगे तो बलबन ने एक हाथी के मूल्य को 100 घुड़सवारों के बराबर, यानी हाथी का भी विशेष महत्व था, हाथी को भी रखा जाता था। अगर यहाँ पर अगर हम बलबन का जिक्र करेंगे तो बलबन कहता था कि वो बोलता था कि वो कहता था कि 100 घुड़सवार के बराबर एक हाथी को मानता था। वह सैनिकों को ले जाने में उपयोगी थे और फिरोज शाह ने उन्हें नदी के तीव्र बहाव से निपटने में उपयोगी बताया। यानी जो हाथी थे वो क्या सेना के रख रखाव करने में तो मदद तो करते थे, हाथी जो सेना थी वो क्या करती थी, सामानों को ले जाने में, लाने में, नदी पार करने में, इस प्रकार की जो हाथी की सेना थी वह भी क्या करती थी, उनको मदद करती थी और कई प्रकार से हाथी की भी मदद ले दी जा, ली जाती थी। फिरोज शाह तुगलक हाथियों को क्या मानते थे, एक प्रकार से ब्रह्मास्त्र मानते थे और उन्हें नदी पार, पार करने का एक तरीका बताया है। आगे देखिए, यहाँ पर देखिएगा, सल्तनत की पैदल सेना में भी सिपाही को पायक कहा जाता था, यानी एक पैदल सेना भी होती थी जिसको पायक कहते थे। वह अधिकांश हिंदू और निम्न मूल, यानी जो पैदल सेना में लोग होते थे वह अधिकांश क्या होते थे, हिंदू होते थे या छोटी जातियों के लोग हुआ करते थे। अधिकांश वह व्यक्तिगत सुरक्षाकर्मी या द्वारपालक की सेवाएँ, यानी जो पैदल सेना होती थी वह व्यक्तिगत लोगों को सुरक्षा देते, जैसे राजा राजा को सुरक्षा देंगे या कोई मुख्य सैनिकों को, मुख्य सैनिक को क्या करते थे, सुरक्षा दिया कर, उन्हें द्वारपालक भी कहा जाता था। कुछ पायकों को घोड़े भी दिए जाते थे। सेना में धनु धनुक तीरंदाज भी होते थे, यानी कुछ ऐसे पायक होते थे पैदल सेना में लोग जिनको घोड़े भी दिए जाते थे। सेना जो होती थी उसमें तीरंदाज भी रखे जाते थे। जानदार सुल्तान के व्यक्तिगत अंगरक्षक थे, वह सुल्तान के प्रत्यक्ष नियंत्रण में रहते थे। यानी जानदार एक अधिकारी होता था, वह भी सेना रखता था और वह सुल्तान के क्या एक प्रकार से अगर देखोगे तो अंगरक्षक के तौर पर क्या करते थे, वो कार्य करते थे। बलबन के पास एक हज़ार अंगरक्षक थे। बलबन की अगर हम बात करें तो उसके पास भैया कितने अंगरक्षक थे, एक हज़ार से भी ज़्यादा उसने बॉडीगार्ड अपने रखे हुए थे। उसके पास एक हज़ार से भी ज़्यादा क्या थे, बॉडीगार्ड थे। ऐसा कहा जाता है कि वह प्रत्येक को उनके नाम से जानता था। घुड़सवार और पैदल सेना सुल्तान की अस्थायी सेना के भाग थे। हालाँकि कुछ विशेष भर्ती वाले सैनिक जिन्हें केवल युद्ध के समीप भर्ती किया जाता था, पहलवान या धावक या सातर गए सैन्य के दल के भाग थे। यानी अगर देखोगे तो जैसे बलबन की अगर हम बात करें तो बलबन को देखोगे तो बलबन जिसने भी उसने भी जितने भी अंगरक्षक रखे थे, जो उसके अंगरक्षक थे, उनको सबको नामे से जानता था। इससे समझ सकते हो कि बलबन अपने सैनिकों के साथ उसका रिलेशन किस प्रकार का है। हालाँकि कुछ ऐसे भी लोग होते थे जो मात्र युद्ध के समय भर्ती किए जाते थे। जब कोई युद्ध होता था तभी उनको सेना में भर्ती किया जाता था। ये पहलवान और बहुत बलशाली टाइप के लोग होते थे। ठीक है, आगे यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखो, दिल्ली सुल्तानों के तहत सैन्य विभाग विभिन्न नामों से जैसे दीवाने आज, दीवाने आजीर, रावत ए अर्ज और अर्ज ए मुमालिक के नाम से जाना। यानी दिल्ली सल्तनत में अगर देखोगे जो सैन्य विभाग है उसको कई नामों से जाना गया, जैसे दीवाने अर्ज, रावत ए अर्ज और अर्ज ए मुमालिक। सबसे जो प्रसिद्ध नाम रहा अर्ज ए मुमालिक के नाम से ही इसको जाना गया। सल्तनत के शुरू के वर्षों में वजीर के पास नागरिक और सैन्य दोनों शक्तियाँ, जो वजीर होता था उसके पास नागरिक शक्तियाँ और सैन्य शक्तियाँ दोनों। वजीर कौन आता था, यानी एक प्रकार से कहते हैं जो सुल्तान है उसका क्या प्रधानमंत्री, उसके पास दोनों शक्तियाँ हुआ करती थी। बल बलबन ने इसके खतरे को एहसास हुआ, उसने वजीर की सैन्य शक्तियों को अलग कर दिया। यानी जब बलबन शासक बनता है तो वजीर के पास जो सैन्य शक्तियाँ थी उससे उसने क्या कर लिया था, सैन्य शक्तियों को उसने ले ली थी। ठीक है, उसने अलग कर दिया था। उसके शासनकाल में सैन्य विभाग के प्रमुख पद इमाद ए मुल्क थे। अलाउद्दीन खिलजी ने सैन्य विभाग को अधिक मजबूत और यानी सबसे ज़्यादा अगर किसी ने सेना में काम किया तो वह अलाउद्दीन खिलजी में ही किया। दिल्ली सल्तनत में अगर देखोगे तो अगर सेना में सबसे ज़्यादा अगर किसी ने काम किया है तो वह अलाउद्दीन खिलजी ने ही सबसे ज़्यादा बेहतर और सबसे ज़्यादा उसने क्या किया, अच्छा और मजबूती से उसने सेना को क्या कर दिया था, मजबूत बनाया है। अलाउद्दीन खिलजी ने उसने मजबूत किया। फिरोज शाह तुगलक के तहत अगर देखोगे तो विभाग के जो अध्यक्ष होते थे वह विश्वसनीय गुलाम हुआ करते थे। बर्नी वर्णन करता है कि अपनी स्थिति को परिभाषित करते हुए इमाद उल मुल्क ने कहा कि राजा सेना का मालिक है और मैं इसका प्रमुख हूँ और सेना राज्य की प्रजा की रक्षक है। यानी कह सकते हो कि बर्नी एक, एक सेनापति का उल्लेख करते कह, क्या कहता है कि मैं राजा का, सेनापति कह रहा है कि मैं राजा, मैं राजा का क्या हूँ, राज, मैं राजा सेना का क्या है, मालिक है, मैं इसका प्रमुख है और सेना राज्य की रक्षक, यानी राज्य की वो क्या करती है, रक्षा करती है। दीवाने अर्ज की सीधी पहुंच सुल्तान तक, यानी दीवाने जो अर्ज होती थी एक प्रकार का मुख्य अधिकारी होता सेना का, इसकी पहुंच क्या सुल्तान तक होती थी, वह उसने कभी भी सीधे मिल सकता है। यानी जो दीवाने अर्ज होता था, जो सेना का सबसे बड़ा अधिकारी होता था, वह सुल्तान से कभी भी किसी भी समय मिल सकता था। वह सेना की भर्ती प्रक्रिया और परीक्षण के लिए घोड़े तथा सैनिकों का निरीक्षण के लिए हाजिरी के लिए भी उत्तर, यानी वो किस प्रकार से कह सकते हो कि सेना पर पूरी तरीके से उसका कंट्रोल बना रहता था और वह पूरे सेना के सैन्य संगठन को देखा भी करता था। अगला जो आपका क्वेश्चन रहेगा, एग्जाम में कई बार ये पूछा जाता है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बोलूँगा, मुगलों का सैन्य संगठन क्या था। ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है कि मुगलों का भी सैन्य संगठन बताइए। देखो, मुगलों का सैन्य संगठन का अध्ययन दो विशिष्ट तरीकों से किया जा सकता है। यानी जब हम मुगलों का सैन्य संगठन पढ़ने जाते हैं तो हमें दो विशिष्ट तरीकों से किया जाना चाहिए। प्रथम और सबसे पहला है कि मनसब व्यवस्था, जिसकी माध्यम से मुगल नौकरशाही और उससे कहीं अधिक घुड़सवार सेना की भर्ती की। यानी अगर हम मुगलों का अगर हम सैन्य संगठन पढ़ेंगे तो उसमें मनसबदारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि जो उसके अधिकारी होते थे, जो लोग प्रशासन में होते थे, उनको मनसब भी दिए जाते थे और वो क्या करते थे, सेना भी रखते थे। और इससे क्या होता कि जब युद्ध होता था तो उनको सेना मिल भी मिल जाती थी। यानी कह सकते हैं कि सैन्य संगठन को मजबूत बनाने के लिए अगर देखोगे, जो प्रशासन के लोग होते थे उनको भी मनसब, मनसब को मनसब दिए जाते थे, जिससे वो भी क्या रखते थे, घोड़े रखते थे और घुड़सवार रखते थे और सेना की भर्ती घुड़सवारों की सेना में की जाती थी। और दूसरा पहलू मुगल सेना के घटक शाखाओं में, यानी मुगल सेना के जो घटक शाखाएं जैसे सैन्य अभियानों और युद्धों में कैसे संगठित किया जाता था, ये भी यानी हम मुगल अगर सैन्य संगठन को पढ़ोगे तो उसमें आपको मनसबदारी बहुत इंपॉर्टेंट मिलेगी और मनसबदारी उसके लिए मुख्य पार्ट है। दूसरा मुगल सेना का जो घटक है वो भी एक प्रकार से महत्वपूर्ण अंग होंगे। मुगलों ने मंगोलों के बाद दिल्ली सुल्तानों की तरह अपनी सेनाओं को दशमलव व्यवस्था के तहत गठित किया। यानी मंगोलों मंगोलों के अनुसार अगर देखोगे तो दिल्ली के सुल्तानों ने भी अपनी सेना को दशमलव पद्धति पर गठित किया था। उसी प्रकार से मुगलों ने भी अपनी सेना को दशमलव पद्धति पर संगठित किया। अक्सर तुमान तुमान दार शब्द मुगलों के अंतर्गत भी प्रचलन में बना, यानी तुमान प्रतीकात्मक रूप से ही रहा। लेकिन मुगल सैन्य संगठन और दिल्ली के सैन्य संगठन में संगठन में बहुत ज़्यादा अंतर हमें देखने को मिलता है। मुगल सेना प्रत्यक्ष कमान पर आधारित थी, यानी पूरी तरीके से, अर्थात पूरी सेना मुगल सम्राट के प्रति उत्तरदायी थी। यानी कह सकते हैं कि जो मुगल सेना थी वह पूरी तरीके से किसके प्रति उत्तरदायी थी? मुगल सुल्तान के प्रति, यानी कि सम्राट के प्रति उत्तरदायी थी। जबकि दिल्ली सुल्तानों की सेना मंगोल सैन्य संगठन के तहत अप्रत्यक्ष कमान पर आधारित, यानी सुल्तान जो होता था वह प्रत्यक्ष रूप से कमान अपने पास नहीं रखता था, अन्य लोगों, अन्य सैनिकों के पास होती थी। लेकिन जो मुगल सेना है वह मुख्य रूप से सुल्तान के अंतर्गत ही चलती है। सुल्तान ही अपनी समस्त चीज़ों को, यानी सुल्तान के अंतर्गत ही पूरी सेना का संचालन किया जाता था। अब यहाँ पर देखेंगे मुगल सेना के घटक कौन-कौन से हैं। देखो मुगल सेना में कौन-कौन से घटक है। देखो वहाँ उनकी पैदल सेना होती थी, हाथी सेना होती थी, तोपखाने होते थे, नौसेना भी होती थी। जगदीश नारायण ने इस नौ बिहार विभाग कहना पसंद किया है। मुगल सेना की प्रमुख शक्तियां की थी जी, यानी मुगल सेना में कई प्रकार के कई जातियों के लोग होते थे, जो बहुजातीय जैसे ईरानी होते थे, तुर्रानी होते थे, अफगानी भी थे, राजपूत। यानी मुगल सेना में अगर तो, तो उनके पास पैदल सेना, हाथी सेना, घुड़सवार सेना, तोपखाने भी उनके होते थे और उनकी सेना में कई जा, जाति और कई धर्मों के लोगों को भी शामिल किया गया था। यानी सेना में अगर देखोगे तो हर जाति के लोग, हर मजहब के लोग, हर पंथ के लोग, और सेना जो किस सेना कौन कौन सी थी, पैदल सेना है, हाथी सेना है, घुड़सवार सेना है, तोपखाने हैं, इस प्रकार से हम उसको वर्गीकृत कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं पैदल सेना क्या है। ठीक है, देखिए पैदल सेना मुगल प्रस, मुगल सैन्य प्रशासन में मुगल मुगल पैदल सेना की स्थिति पदानुक्रम के आधार पर सबसे नीची थी। अगर मुगल सेना को देखेंगे तो सबसे नीचे की सेना यही मानी जाती जो पैदल सेना थी। पैदल सेना में पियादान आसाम के नाम से जाना, यानी इसको पियादान के नाम से जाना जाता था। पिया पियादगण कई समूहों में संगठित थे, विभिन्न किस्में और सेवाएं प्रदान करते थे। भाला धारण करने वाले सिपाहियों से लेकर के बंदूकची, तलवार चलाने वाले से लेकर के आ, कह सकते हैं राज्य द्वारा भुगतान किए गए सैनिक तक। तीरंदाज, गैर युद्ध भी, यानी कुलीन जो दरबान होते थे, मुख्य रूप से जो हिंसक राजमार्गों पर ठग की जाति के होते थे, आमतौर पर वह गाइड का कार्य करते थे, उनके लीडर में नाम से जाना जाता था। यानी कह सकते हैं कि जैसे पहलवान है, धावक है, पत्थर फेंकने वाले गुलाम है या पगड़ी पहनाने वाले कहार हैं, इन जैसे लोगों को क्या पैदल सेना में शामिल किया। अगर जो पैदल सेना में देखोगे तो सेना की जो श्रेणी है उसमें सबसे नीची श्रेणी मानी जाती है और इसमें कई जाति कई धर्मों के लोगों को जैसे कहार है, लुहार है, बढ़ई है, इस प्रकार की जो छोटी जातियों के लोग थे, कह सकते हैं उस टाइम माना जाता था, उन लोगों को पैदल सेना में शामिल किया गया था। ये क्या करते थे, इनके पास बंदूकें भी होती थी, इनके पास तलवारें भी होती थी, इनके पास कई प्रकार के अस्त्र शस्त्र होते थे। जो पैदल सेना ही सबसे बड़ी सेना होती थी और यह सेना जो होती थी कह सकते हैं कि बाहर की तरफ फैली होती थी, बीच में अन्य लोग होते थे और पैदल सेना क्या करती थी, पूरी सेना की सुरक्षा भी किया करती थी, क्योंकि पैदल सेना बड़ी विकराल सेना में। अगला जो हाथी सेना, हाथी भी अगर देखोगे तो मुगल सेना के मुख्य केंद्र में बने होते हैं। हाथी तीन कारणों से प्रमुख थे। एक भव्यता का प्रतीक, भव्यता का मतलब होता है हाथी, बड़े बड़े हाथी जब दिखते हैं तो बहुत सुंदर लगता है, यानी किसी सेना की सुंदरता बढ़ाते थे या सेना की भव्यता, यानी सेना कितनी बड़ी है, सेना कितनी विकराल है, इस चीज़ को ये बताने का प्रयास करते थे। आमने सामने होने वाले घमासान युद्धों में सेनापति या सम्राट अक्सर हाथियों पर बैठते थे ताकि वह दृष्टिगोचर रहे और अपनी सेना का शत्रु सेना की गतिविधियों पर चौकस नजर, यानी जो कह सकते हैं जब सेना में युद्ध होता था, जो सुल्तान होता था वो क्या करता था, मोस्टली हाथियों पर बैठता था ताकि वह पूरी सेना का निरीक्षण कर सके और युद्ध का संचालन करे। इसलिए जो सुल्तान होते थे वह हाथियों पर ही बैठा करते थे। लेकिन हाथियों की तैनाती का इससे अधिक महत्वपूर्ण पहलू यह था कि वह बेहतरीन बोझा ढोने वाले यानी हाथी सिर्फ ये नहीं था कि उस पर सुल्तान बैठा बैठा करता था वह सेना का अच्छी तरीके से संचालन हो सके, बल्कि जो हाथी थे वह बोझा ढोने के लिए, सैनिकों को खाना लाने के लिए, पानी लाने के लिए या अन्य जो सेना के संसाधन हैं उन संसाधनों को ढोने ढोने के लिए भी इन हाथियों का क्या भारी जो तोपें होती थी या परिवहन के जो साधन होते थे, नदी पार करने में जो हाथी थे महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। हालाँकि कभी-कभी वह उनकी सूंड में धातु की प्लेट से भी ढक दिया जाता, जो अक्सर उनकी सूंड की तरफ एक तलवार, जो कटी हुई तलवारें लगाती थी, जिससे शत्रु हमला कर सके। यहाँ तक कि उन्हें तीरंदाजों, बंदूकचियों और छोटी तोपों के लिए समकक्ष लक्ष्य बेहतर साधने प्रदान, यानी जो हाथी होते थे <clears throat> उनकी जो सूंड होती थी उनकी सूंडों में तलवार लगा देते थे ताकि हाथी अगर सामने वाले हाथी से लड़ेगा ना तो उस दूसरे हाथी को तलवार लग जाएगी, उसको हम रक्त रंजित कर सकते हैं। अगर हाथी के सामने कोई घोड़ा आ गया तो हाथी अपनी तलवार, उसके सूंड में तलवार बंधी हुई, तो अपनी जब सूंड हिलाएगा तो उसको घोड़े का तलवार लगी, घोड़ा मर जाएगा। यानी कह सकते हैं कि अपने शत्रुओं को दहशत करने के लिए, भय में लाने के लिए हाथी सेना का प्रयोग किया जाता था। और हाथी पर मुख्यतः जो होते थे सुल्तान बैठा करते थे ताकि वह पूरी सेना का निरीक्षण कर सकें। और हाथियों के दूसरा जो महत्वपूर्ण भूमिका थी वह कह सकते हैं कि परिवहन के साधन थे, वस्तुओं को लाने में ले जाने में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। खाने पीने की चीज़ें हैं, जो तोपें, भारी भारी तोपें होती हैं, इनको ढोने के लिए भी हाथियों के जो काम था वो महत्वपूर्ण बना हुआ था। अगला जो है घुड़सवार सेना, यानी अगर इसमें देखोगे तो इनकी घुड़सवार सेना भी क्या है, अगर हम देखेंगे तो प्रमुख बनी हुई है। तो देखिए घुड़सवार सेना क्या है। फादर मनसेट मुगल सेना में सेना का पुष्प कहते हैं, यानी घुड़सवार सेना को अगर एक विदेशी इतिहासकारों क्या बनता है कि सेना का पुष्प कहते हैं। अहदी भद्र यानी भद्र सैनिक सम्राट के व्यक्तिगत सैनिक होते थे। भद्र का मतलब होता है कि एक प्रकार से जो मुख्य सैनिक होते थे, शाही सैनिक, उनको सम्राट के व्यक्तिगत सैनिक थे, जिनको अकबर द्वारा स्थापित किया गया था। जबकि दाखिल सैनिक हालाँकि सम्राट के नाम से भर्ती किए जाते थे, पर वह मनसबदार के तहत कार्य करते थे। दाखिल दो तरह के होते थे, बाजीगार जो हथियार या पोशाक राज्य से प्राप्त करते थे और सिपे सलाहकार जो स्वयं के घोड़े और हथियार लेते थे। कमानी सैनिक वह होते थे जिन्हें विशेष कार्य के लिए भर्ती किया जाता था, लेकिन घुड़सवार सेना का बहुसंख्यक भाग मनसबदारों द्वारा प्रदान किया जाता था। तबीन तबीनान होते थे, यानी कह सकते हैं जो घुड़सवार सेना होती थी वो वो भी अच्छी खासी सेना होती थी, उसमें घोड़े जो होते थे बड़ी संख्या में रखे जाते थे। और घुड़सवार सेना जो होती थी वह मुख्य रूप से अगर देखोगे तो जो इनके मनसबदार होते थे, मनसबदारों द्वारा ही घुड़सवार सेना को संगठित किया जाता था और घुड़सवार सेना पूरी तरीके से मनसबदारों पर ही डिपेंड करती थी। यानी मनसबदारों की, मनसबदार ही जो होते थे घुड़सवार सेना को भेजते थे और घुड़सवार सेना का पूरा जो संचालन होता था वह मनसबदारों के द्वारा ही किया जाता था। ठीक है, प्रत्येक 18 महीने के बाद नकदी मनसबदारों के लिए, प्रत्येक 36 महीने के बाद जागीरदारों को सैनिकों के लिए हाजिरी के लिए लगाने पड़ते थे। मुगल सेना अधिकांशतः तुर्की, तजाकी और फारसी, यानी मुगल सेना में अगर देखोगे तुर्की घोड़े ज़्यादातर होते थे और फारसी घोड़े होते थे। और जो जो मुगल कह सकते हैं जो घुड़सवार सेना में सैनिक होते थे, इनकी हाजिरी भी जो कौन लगाता था, वह जो मनसबदार होता था, मनसबदार ही इनकी देख रेख करता था। और घुड़सवार सेना जो होती थी उसका मुहैया करवाना मनसबदारों की ही सबसे बड़ी क्या थी, भूमिका थी। अगला है जैसे इनका क्या है, तोपखाना। बाबर द्वारा पानीपत और खानवा की लड़ाई में भारी तोपों का इस्तेमाल पर काफ़ी चर्चा की जाती है, क्योंकि आप सबने सुना होगा कि बाबर जब यहाँ पर आया था तो उसने क्या किया था, तोपों का बहुत ज़्यादा यूज किया था। पानीपत के युद्ध में और खानवा के युद्ध में क्या हुआ था, तोपों का यूज किया गया था। और भारत में पहली बार तोपों का यूज किसने किया था, बाबर ने किया था। और उसने पानीपत और खानवा के युद्ध को अपने तोपों के द्वारा कह सकते हैं कि उसने जीत लिया। हुमायूं के पास, हुमायूं के पास बताया जाता है लगभग 21 भारी तोपें थी और 700 बंदूकें थी। शेरशाह का तोपखाना हुमायूं से भी बेहतर था। अकबर के तोपखाने में लगभग 150 तोपें होती थी, यानी अब धीरे धीरे जैसे देखेंगे तोपों बढ़, यानी अकबर के पास 150 से ज़्यादा तोपें थी। अबुल फजल ने किलों की घेरेबंदी और नौ सैनिक कार्रवाई के लिए तोपों को मान, यानी अबुल फजल क्या कहते हैं कि किले की घेरीबंदी करने के लिए और दूसरा कह सकते हैं कि नौ, नौ सैनिक कार्रवाई करने के लिए तोपों को महत्वपूर्ण बताया। यानी जो तोप खाने थे या जो तोपची होते थे, तोपें होती थी युद्ध में, वह निर्णायक भूमिका निभाती थी, तो तोपों की महत्वपूर्ण भूमिका बनी हुई। यही कह सकते हो कि पानी पानीपत की पहली लड़ाई और खानवा के युद्ध जीतने में अगर यहाँ पर मुगल जीत पाए तो उनमें जो तोपें होती थी, जो तोपची होते थे, वह महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। तोपों के महत्व से ही मुगलों ने क्या किया कि भारत में अगर देखोगे तो उन्होंने मुगल सल्तनत की स्थापना, क्योंकि वो तोपें ही उस क्या थी, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बनी हुई थी। ठीक है, ओटोमन ओटोमन तुर्क उस्ताद उली खां मुस्तफ़ा खां के पास थी। यानी बाबर के तोप खाने की कमान अगर देखोगे तो ओटोमन तुर्क उस्ताद अली कुली खां मुस्तफ़ा खां के पास थी। हुमायूं की तोपों का मालिक रूसी खां था। अकबर ने पुर्तगालियों को भरोसा जताया था। यानी कह सकते हैं मुनाची को तोपची के रूप में नियुक्त किया गया था। दोनों भारी हल्की और मुगल तोपों के द्वारा हिस्सा थी। यानी भारी तोपों को जहाज़, कुशन और किमस जैसे नामों से विभूषित किया जाता था। मुगलों के पास तोपें और बारूद निर्माण के लिए पृथक है। यानी जो मुगल होते थे वह तोपों को अलग अलग नाम भी दिया करते थे, ठीक है। और हर जो शासक रहे उनके में सेना में कुछ ऐसे तोपची थे जो तोप चलाने के लिए वो क्या थे, बहुत ज़्यादा फेमस थे, बहुत ज़्यादा क्या थे, मशहूर भी हो रहे थे। तोपों को उनके नामों से भी विभूषित किया जाता है। यानी तो तोपों के भी क्या किया जाते थे, नाम रखे जाते थे। यानी तोपों को भी कई सारे नामों से जाना जाता था और तोपों को भी कई सारे नामों से विभूषित किया गया था। मुगलों के पास तोप और बारूद के निर्माण के लिए पृथक कारखाने थे। यानी जो मुगल शासक थे वह तोपों को चला रखने के लिए या तो गोले बारूद बनाने के लिए अलग से उनके लिए कारखाने थे। शाहजहां और औरंगजेब के शासनकाल में हिंदू बक्सिया यानी बक्सर से बुंदेली, कर्नाटकी और बहेलिया इलाहाबाद से कुशल बंदूकची थे। यानी कह सकते हैं कि मुगल सेना में बंदूकची भी एक महत्वपूर्ण भूमिका है। यानी बंदूक चलाने वाले जो सैनिक होते थे उनकी भी भूमिका क्या थी, महत्वपूर्ण बनी हुई थी। अगला जो आपके यहाँ पर हम देखेंगे क्या है, नौ नौ वाहन विभाग क्या था। नौ वाहन विभाग देखिए, मुगल मुगलों के बाड़े और जलमार्गों का ध्यान रखते हुए मीर बाही के अधीन एक अलग विभाग था। यह विभाग नौकाओं के निर्माण में समुद्र और नदियों के बंदरगाहों के विनिमय और सीमा शुल्क के लिए पुल का निर्माण के लिए उत्तरदायी था। लेकिन मुगलों के पास एक अच्छी नौसेना का अभाव था। मुगलों ने पुर्तगालियों और जंजीरा के सिद्धियों पर भरोसा किया, लेकिन वह पुर्तगाली, डच और अंग्रेजों का सामना करने में, यानी मुगलों ने क्या किया कि नौसेना बनाने का भी कार्य किया, लेकिन जो मुगलों की जो नौसेना थी वह ज़्यादा बेहतर नहीं थी। यानी नौसेना का निर्माण जो था वह मुगल करना चाहते थे, नौसेना बनाना चाहते थे, लेकिन बनाई भी थी मुगलों ने नौसेना, लेकिन वह उनकी नौसेना जो थी काफ़ी बेहतर नहीं थी कि वह कह सकते हैं कि पुर्तगालियों का, डचों का या अंग्रेजों का सामना कर सके। यानी नौसेना मुगलों की जो थी वह काफ़ी कमज़ोर थी, उसकी जो स्थिति थी वह काफ़ी कमज़ोर बनी हुई थी, क्योंकि मुगलों ने जिन लोगों पर भरोसा जताया था कि वह नौसेना का संचालन अच्छी तरीके से करेंगे, वह नौसेना का संचालन करने में असफल रहे। अगला जो अब देखेंगे कि जो मुगलों की सैन्य संगठन था उसमें अधिकारीगण कौन है, यानी कौन-कौन से अधिकारी थे जो प्रमुख थे, कौन-कौन से अधिकारियों को नियुक्त किया गया था। सेना का प्रमुख प्रमुख सेनापति वास्तविक में मुगल सम्राट, यानी सेना का जो सेनापति होता था वह सम्राट ही होता था। यानी समस्त से, कह सकते हैं सेना की सामूहिक जो जिम्मेदारी होती थी या सेना का सबसे बड़ा जो सेनापति होता था वह सम्राट ही होता था। हालाँकि सैन्य विभाग का प्रमुख बख्श ए मुमालिक या मीर बख्शी, यानी सेना का जो प्रमुख होता था उसे मीर ए बख्शी बोला जाता था या बख्शी ए मुमालिक बोला जाता था। मनसब अनुदान के सभी आदेश द्वारा, यानी मनसब जो जारी किए जाते थे वो किसके द्वारा जारी किए जाते थे? मीर बख्श के द्वारा ही जारी किए जाते थे, ठीक है। और सेना का जो प्रमुख होता था वो क्या बोलते थे? उसे मीर बख्श बोला जाता था, ठीक है। वह घोड़े को दागने की प्रक्रिया की निगरानी करता था और सैनिकों का निरीक्षण करता, यानी कह सकते जो मीर बख्शी था घोड़े दागे जा रहे हैं, घोड़ों की गिनती करना, और दूसरा सैनिकों का क्या करता था? निरीक्षण करता था, उनकी ट्रेनिंग करता था। मुगल दरबार में वह दाहिने की तरफ खड़ा होता था, यानी जो सेना का प्रमुख होता था वह मुगल दरबार में कहाँ खड़ा होता था? दाहिने की तरफ खड़ा होता था। अपने विभाग से जुड़े सभी मसले पेश करता था और यहाँ तक कि वह सम्राट के निजी कक्ष यानी गुसल खाने तक भी उनके साथ जाने जाता था। यानी कह सकते हैं कि जो मीर बख्श था, जो सेना का प्रमुख था, वह मुगल दरबार में दाईं तरफ बैठता था और कह सकते हैं कि वह महाराजा यानी सम्राट से किसी भी समय मिल सकता था और वह मुगल सम्राट के गुसल खाने यानी कह सकते हैं उनके बाथरूम तक उनके साथ जा सकता था या उनके बाथरूम तक भी साथ भी वह उनके साथ रह सकता है, यानी यहाँ तक उसकी परमिशन मिली। वह महल के सभी रक्षकों का प्रभावी था, यानी महल में जितने भी सिक्योरिटी गार्ड लगे हुए थे, जितने भी सैनिक लगे हुए थे, वह उनका क्या था? प्रभारी था, उनकी देखरेख भी कर। मीर बख्शी अन्य सैनिकों को भी सम्राट या शहजादों के साथ होते थे, वो उसे विशिष्ट अभियान के लिए स्वतंत्र कमान की सौंपी जाती थी। यानी जो, जो अगर कोई शहजादा यानी बादशाह का अगर कोई लड़का है अगर कहीं जाता था तो किससे परमिशन लेता था? वह मीर बख्शी से परमिशन लेता था। और कई बार मीर बख्शी के साथ ही राजकुमारों को कहीं अभियान पर भेजा जाता था, कहीं युद्ध लड़ने के लिए, यानी सेना का जो प्रमुख होता था उसके साथ ही उसको क्या करते थे? भेजा जाता था, ठीक है। क्योंकि वह प्रधान, क्योंकि वह प्रधान वह प्रधान सेनापति नहीं था, इसलिए अपने अभियानों का नेतृत्व करने के लिए अधिकृत नहीं। हालाँकि अधिकांश मामले अभियान में अलग मीर बख्शी नियुक्त किए, यानी जो से, जब सेना लड़ाई करने जाती थी तो किसी अन्य को मीर बख्शी घोषित किया जाता था, लेकिन जब युद्ध नहीं होता था उस टाइम पर जो मीर बख्शी होता था वह सभी चीज़ों को देख रेख करता था, सेना की देख रेख करता था और सेना का एक तरफ से कह सकते हो उसका निरीक्षण करता था या सेना का रखरखाव करता था। लेकिन जब युद्ध होता था तो किसी अन्य व्यक्ति को भी मीर बख्शी घोषित किया, किया जाता था। उसे संबंधित दीवाने ए ताक यानी मसौदे पेश करने होते थे। हालाँकि जब कोई सक्रिय युद्ध भूमि पर होता था तो वह वित्त का प्रभार उसी के पास, यानी कह सकते हैं कि जो मीर बख्शी होता था, यानी कह सकते हैं ये जो मीर बख्शी है वह वित्त का प्रभाव प्रभार भी अपने पास रखता था। मुगल सम, साम्राज्य में तीन बख्शी थे जिनकी ज़िम्मेदारी कुल मिलाकर एक जैसी थी। बस अंतर इतना था कि मीर बख्शी शहजादों और उच्च उच्च अमीरों से वास्ता रखता था, दूसरा बख्शी निचले दर्जे के मनसबदारों से और तीसरा बख्शी जो नगद वेतन पाने वाले होते थे उनसे संबंध रखता था। इसके अलावा एक बख्शी ए अधई, यानी कह सकते हैं कि जो मीर बख्शी है वो तीन टाइप के मीर बख्शी होते थे, ठीक है। यानी जो सेना का प्रमुख होता था वह तीन प्रकार के व्यक्ति हैं, तीन प्रकार के क्या होते थे, मीर बख्शी होते थे। तीनों में अंतर, पहला जो मीर बख्शी होता था जो उच्च अमीर हैं उनसे वास्ता रखता था, ठीक है, जो अमीर होते थे उनके साथ वास्ता रखता था, उन लोगों की उन पर नियंत्रण रखता था। दूसरा जो मीर बख्शी होता था वह निचले दर्जे के जो मनसबदार होते थे, जो मनसबदार निचले दर्जे के मनसबदार होते थे उनके साथ संबंध रखता था। तीसरा जो मीर बख्शी होता था जो सैनिक नगद वेतन पाते थे उनके साथ वो क्या करता था, अपना संबंध रखता था, ठीक है। हालांकि यह पद बाद के शासन कालों में जारी रहा, यानी जो मीर बख्शी का पद रहा कह सकते हैं कि लगभग, यानी कह सकते हैं कि बाबर और हुमायूं और कह सकते हैं औरंगजेब के बाद वही मीर बख्शी का जो पद था, जो पोस्ट थी, वह लगभग जारी रही या जारी किया गया, ठीक है। इसके अलावा हम जहांगीर के दौरान एक और मीर बख्शी, बख्शी ए सरदीद पेशा यानी घरेलू नौकर चाकर भी पाते हैं। यह यह पद शाहजहां के समय भी जारी रहा। मुगल तोपखानों का प्रभारी को आतिश था, यानी मुगल तोपखाने जो होती थी उसका जो प्रभारी था उसका नाम क्या रखा गया, तो आतिश रखा गया था। तो इस वीडियो में हमने क्या कवर किया कि दिल्ली संग, दिल्ली सल्तनत का सैन्य संगठन कैसे था उसके बारे में, और मुगल सेना का सैन्य संगठन कैसा था उसके बारे में हमने इस क्वेश्चन में चर्चा की। तो वीडियो आपको कैसे लगा ये हमें ज़रूर बताइएगा, और अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.